हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। डेस इन्वेस्टर, हम लोग जिस कंपनी के ऊपर चर्चा करने वाले हैं Indian Overseas Bank लिमिटेड है। तो इस बैंक के ऊपर हम लोग बात करेंगे टेस्ट कि अभी इसका स्टॉक कैसा परफॉर्म कर रहा है, प्राइस के हिसाब से ट्वेंटी रुपीज़ एट्टी पैसे के अराउंड ट्रेड कर रहा है और इसकी Financials Condition कैसी है, चार्ट पे बात करेंगे और जो चीज़ें निकल के आ रही हैं कंपनी को लेके, बैंक को लेके, वो जानेंगे इस वीडियो में। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग शेयर मार्केट से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पोस्ट करते रहते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, बिना टाइम गंवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ज्वाइन भी कर सकते हैं आप दोनों जगह पे ही। वीडियो को लाइक भी करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। रीजनल बैंक्स में आ जाता है, ट्वेंटी रुपीज़ एट्टी पैसे के अराउंड ट्रेड कर रही है कंपनी अभी फिलहाल। कंपनी कहिए या बैंक कहिए, बैंक ही कहते हैं ट्रेस इसको। फरवरी नाइन को इसको अपकमिंग अर्निंग के रिजल्ट आने हैं। अर्निंग पर शेयर की बात करें ट्रेस तो कह लीजिए एक तरीके से कम से कम प्लस में नंबर है अभी। तो यहाँ पे 0.75 का जाता है। मार्केट कैपिटल अच्छी खासी है ही। प्राइस अर्निंग रेशियो इसका 27.6 चल रहा है, जो कि सेक्टर वाइज ठीक ठाक है, ज़्यादा भी ऊपर नहीं है। बाकी इसके चार्ट की बात करें ट्रेस तो अभी इसमें आपको थोड़ा डिप मिलेगा, एक अच्छा रेंज वाला डिप है, तो यहाँ पे हम लोग खरीदने के लिए जा सकते हैं एक टारगेट के साथ। यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि हम लोगों को यहाँ पे मैं अभी आपको इसमें यहाँ पे तो बस ऐसे ही ड्रॉ कर रहे हैं, अभी मैं आपको चार्ट में दिखा दूंगा कि क्या-क्या हम लोग टारगेट इसमें रख सकते हैं। तो ये एक तरीके से बाय की पोजीशन बनती है, ये टारगेट्स की पोजीशन बन रही है। तो समझते हैं इसको और फिर उसके बाद हम लोग मतलब फाइनेंसेस को समझते हैं, फिर चार्ट पे बात करेंगे। बाकी इसकी कंडीशंस की बात करें टेस्ट तो बेहतर रही है, कोई इतनी दिक्कत की बात नहीं है। फाइनेंसेस को समझते हैं, फिर उसके बाद चार्ट पे बात करेंगे। तो फाइनेंसेस हम लोग स्क्रीनर पे चेक कर लेते हैं, IOB, ठीक है। तो यहाँ पे टेस्ट बात करें इसकी मार्केट कैपिटल की, तो मार्केट कैपिटल इंडियन रुपीस में भी काफ़ी बड़ी नंबर की है, मतलब 39 करोड़ से अबव की मार्केट कैपिटल है, तो एक अच्छा आ जाता है 39,000 करोड़ की अबव। बुक वैल्यू की बात करें टेस्ट तो इसका 8.96 है, तो बुक वैल्यू से ट्रेड्स अप ट्रेड कर रहा है शेयर का प्राइस, बट एक अच्छी रेंज में है तो कोई इतनी दिक्कत की बात नहीं है। बाकी यहाँ पे आपको दिखेगा टेस्ट कि इसकी जो पिछले 12 महीने की कंडीशन रही है कंपनी की, प्रॉफिट ग्रोथ 122% बढ़ा है, सेल में थोड़ी गिरावट रही है, तो एक तरीके से ओवरऑल देखा जाए ट्रेस तो अच्छा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पर हाँ, सेल थोड़ी और बढ़नी चाहिए, कंपनी को प्रॉफिट तो अच्छा हो ही रहा है मतलब बैंक को। और यहाँ पे ऑल टाइम हाई प्राइस की बात करें तो 229 का आ जाता है, तो ऑल टाइम हाई जो है इसका काफ़ी बेहतरीन था, शेयर अभी काफ़ी बिलो ट्रेड कर रहा है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो बहुत बहुत बड़ा पार्ट प्रमोटर्स के पास ही है कंपनी का।
क्यू ऑन क्यू बेसिस पे देखा जाए तो 15.2 परसेंट की इसमें ग्रोथ है, मतलब जून से जो सितंबर में कंपनी ने रेवेन्यू जनरेट किया वो बेहतर है। नेट प्रॉफिट इसका अच्छा आया है जून से सितंबर का, तो उसका यहाँ पे परसेंटेज है। बाकी रिटर्न ऑन एसेट की बात करें तो 0.31 परसेंट का आ जाता है। आरओई इसका बेसिक सा ही रहा है, कुछ बहुत बेहतरीन नहीं है पर ठीक ठाक है ये भी। बाकी इसके कुछ की पॉइंट्स हैं जो कि आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं कि कहाँ से किस चीज़ का कैसा रेशियोज बन रहा है, और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे बता रखा है कंपनी को, तो आप इसको इस डाटा को भी चेक कर सकते हैं, स्क्रीनर वेबसाइट पे आपके लिए अवेलेबल है। बाकी इसकी कॉन्स की बात करें तो काफ़ी सारी अभी भी कमियां रह जाती हैं बैंक के अंदर, जैसे कि इसकी सेल काफ़ी ख़राब रही है, लाइबिलिटीज़ के नंबर बहुत बड़े हैं, कैपिटलाइजिंग इंटरेस्ट कॉस्ट भी एक कॉन्स आ जाता है, अदर इनकम इंक्लूड करता है उसका नंबर भी काफ़ी बड़ा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी इसकी बात करें तो शेयर का जो अभी बाई का मतलब एक तरीके से रेंज की बात करें जो प्राइस चल रहा है वो उससे कहीं ऊपर आ मतलब रखता है दमखम, तो ये धीरे धीरे बेहतर होता हुआ हम लोगों को दिखाई दे सकता है। बाकी फाइनेंसिंग से प्रॉफिट की बात करें तो वो अभी भी नेगेटिव में ही नंबर आ रहे हैं, पर ओवरऑल नेट इनकम में चेंजेस आए हैं कि ओवरऑल नेट प्रॉफिट जो है अब इसकी बेहतर बेटर हुई है, तो ये एक अच्छा चीज़ यहाँ पे आ जाता है। बाकी इसकी सारी चीज़ें सेम एज इट इज़ हैं जैसा कि हम लोग पहले डिस्कस कर रखे हैं, तो कुछ इतना इसमें और चीज़ें नहीं है जो डिस्कस करने वाले हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में सबसे बड़ा पार्ट तो प्रमोटर्स के पास ही है, तो ये बहुत ज़्यादा होल्डिंग्स प्रमोटर्स के पास है, तो कुछ और इतना इसमें आपको दिखाई नहीं देता है कि हलचल में बहुत ज़्यादा कुछ खराबी रहे। बाकी इसके चार्ट पे बात करें, जैसा कि मैं हमेशा आप लोगों को इसको एक्सप्लेन कर रखा हूँ और बता रखा हूँ कि आप कौन कौन सा टारगेट लेके चल सकते हैं। जब लास्ट टाइम एक्सप्लेन किया था उसके बाद मैंने ट्वेंटी टू रुपीज़ एट्टी फाइव का टारगेट दिया था, वो हिट हुआ, और उसके बाद अब पहली बार हम लोग इसको मतलब काफ़ी टाइम बाद डिस्कस कर रहे हैं और अब क्या रेंज दिखती है वो हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो बाई की बात कर लेते हैं, मतलब खरीदने वाली रेंज की बात करें तो वो थोड़ा ऊपर चली जाती है, वो ट्वेंटी रुपीज़ तक आपको देखने को मिलेगी। और जो सपोर्ट की बात करें तो वो हम लोगों को देखने को मिल जाता है इस रूप उन्नीस रुपये पंद्रह पैसे पे, उन्नीस रुपये पंद्रह पैसे पे हम लोगों को सपोर्ट मिल जाता है। बाई की जो रेंज है वो आप ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड से इसको खरीद सकते हैं। टारगेट पहला वापस से वही रहेगा बाईस रुपीज़ बाईस रुपये पचासी पैसे का, और उसके बाद का जो टारगेट बड़ा वाला लेके चले हम लोग तो वो twenty eight rupees twenty five पैसे का, और उससे अब अब जो है वो थर्टी एट रुपीज़ थर्टी पैसे का टारगेट हम लोगों को इसमें देखने को मिल जाता है।
फिलहाल ट्रेस इसमें डिप आ रखी है तो खरीदने के लिए आप जा सकते हैं। सपोर्ट का आपको ध्यान रखना है जो कि उन्नीस रुपीस पंद्रह उन्नीस रुपये पंद्रह पैसे पे बन रहा है। और इसका अगर कुछ बहुत बड़ा सपोर्ट ढूंढे हम लोग तो वो हम लोगों को सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड का भी देखने को मिल जाता है। मतलब स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करें तो सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे पे। तो इस तरीके से इसकी कंडीशन है। बाकी मैंने आपको टारगेट्स बता दिए हैं, आप इसको फॉलो अप करके चल सकते हैं। और बाकी कंडीशन में अगर आपको कहीं डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। Thanks for watching this video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट कंपनी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।